Hello everyone, I welcome you all to Studyniti. तो कैसे हैं आप सब लोग? आप सब लोगों को रक्षा बंधन की ढेरों शुभकामनाएं। आपकी एक बहन होने के नाते मेरे सभी छोटे बड़े भाई बहनों को बहुत सारी शुभकामनाएं और भगवान से यही कामना करते हैं हम लोग कि आपका एग्जामिनेशन बहुत जल्दी पास हो और आप अपने जीवन में बहुत ज़्यादा तरक्की करें, बहुत सक्सेसफुल हों और अपने आप को प्राउड करें, है ना। तो सभी को विशेष मेरी तरफ से हैप्पी रक्षा बंधन। आज का ये जो सेशन होने वाला है, ये सेशन है हमारा मेंस का रक्षा बंधन। मेंस का रक्षा बंधन, ये बंधन तोड़ेंगे नहीं जब तक एग्जाम फोड़ेंगे नहीं। ये कसम हमने खाई है कि ये बंधन हम लोग नहीं तोड़ेंगे मेंस का जब तक हम लोग एग्जामिनेशन नहीं फोड़ेंगे, है ना। तो यहाँ पे हम हम दोनों लोग, आप भी और हम भी, मैं भी, हम लोग मिलकर डटे हुए हैं कि मेंस एग्जामिनेशन तो हमने पार लगाना ही लगाना है और ये बंधन हम तब तक नहीं तोड़ेंगे जब आप जब तक आपका मेंस एग्जामिनेशन नहीं निकलेगा। इस बार तो निकाल के रहना ही रहना है। ये ऐसा बंधन है जो कोई भी और इंसान आके नहीं तोड़ सकता। क्यों भैया, सही बोल रही हूँ ना? Good good afternoon, good afternoon, good afternoon to everyone. तो इसी के पॉजिटिव नोट पे आज एक बहुत अच्छा ओकेजन है। कल भी था, कल भी लोगों ने सेलिब्रेट किया, आज भी लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो इसी ऑस्पिशियस ओकेजन पे आज हम लोग बहुत पॉजिटिविटी के साथ ये सेशन स्टार्ट करेंगे। इस सेशन के अंदर आज हम लोग क्या क्या करने वाले हैं, हम लोग करेंगे स्टेयर केस बेस्ड पजल है। एक स्टेयर केस जैसे फ्लैट और फ्लोर वाला होता है वैसी एक पजल है। इनपुट आउटपुट आप लोगों ने डिमांड की थी तो मैं ले आई, और सिलॉक्स के कुछ क्वेश्चंस हैं थोड़े से जो डिफरेंट रहेंगे। तो आज के सेशन में इतना ही रहेगा। I hope सभी ने ज्वाइन कर लिया है। काफी बच्चे आ चुके हैं, काफी बच्चे नहीं आए हैं। जितने बच्चे आ चुके हैं बताओ, जोश हाई है या नहीं है सभी का? हाउज the जोश? हाय मैम, बताओ बताओ। ये हमारी ना रॉकेट मैगजीन है, आप लोग इस क्लास से प्रैक्टिस करते हो कुछ क्वेश्चंस, उसके बाद आपको सेल्फ स्टडी अगर मेंस एग्जामिनेशन की करनी होती है तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपको हम लोगों ने प्रोवाइड किया अपने टेलीग्राम ग्रुप पे। इसके अंदर हंड्रेड सेट्स हैं, यानी कि पाँच सौ प्लस क्वेश्चंस हैं, जिसके अंदर मैंने पजल सीटिंग अरेंजमेंट, मिसलेनियस और क्रिटिकल reasoning सब सब चीजें कवर करी हैं। अगर आपने रॉकेट मैगजीन पूरी कवर अप कर ली ना, that means आपको मेंस एग्जामिनेशन की और कहीं से तैयारी करने की जरूरत नहीं है with my classes. Telegram group का हमारा नेम ये है Studyniti ऑफिशियल, आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, जाके ज्वाइन कर लेना। और बहुत ही जल्दी आपको Prelims की मैगजीन भी मिलने वाली है।
ठीक है, देखो आज मैंने तो सेशन एक पॉजिटिव नोट के साथ स्टार्ट किया, लेकिन आप लोग बहुत कम बच्चे आए हो, है ना। इस टाइम पे बहुत सारे बच्चे बैठे होते हैं, लेकिन अभी इस टाइम पे देखें तो बहुत कम बच्चे आए हैं। मैं आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करूंगी यार, मतलब मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रही हूँ, आपके लिए डेली सेशंस लेके आ रही हूँ, जो क्वेश्चन आप बोल रहे हो वो करवा रही हूँ। मेरे को नहीं लगता कि ऐसा कोई भी और चैनल होगा जहाँ पे आपको मेंस का इतना भर भर के कंटेंट मिल रहा है, प्रीलिम्स का इतना भर भर के कंटेंट मैंने अपलोड किया हुआ है बेसिक से लेके एडवांस तक। जो चीज़ आप मांगो वो इस चैनल पे है। और डेली हम लोग बहुत ज़्यादा मेहनत के साथ, बहुत तैयारी के साथ आते हैं कि आप लोगों को बहुत अच्छा कंटेंट डिलीवर करना है। और अगर मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ तो आप कहाँ कमी रख रहे हो? सिर्फ आप लोग ही मेरा एक जरिया हो जो मुझे बाकी बच्चों से कनेक्ट करवा सकते हो। आपके जितने फ्रेंड्स हैं, जितने आ, साथ में आपके पढ़ते हैं, जितने ग्रुप्स में लोग हैं, आप उनके साथ भी शेयर किया करो ना कि ये क्लासेस चल रही हैं, आप लोग इसमें आया करो, मैम बहुत अच्छा पढ़ा रही हैं। मैम पढ़ा रही है अच्छा या नहीं पढ़ा रही? बताओ बताओ, मैम अच्छा पढ़ा रही है या नहीं पढ़ा रही? अगर मैं आपको लगता है कि मैम बहुत अच्छा पढ़ा रही है तो आपकी ये जिम्मेवारी है कि आप बाकी ग्रुप्स में जाएंगे, आप शेयर करेंगे कि आप डेफिनेटली इस क्लास में आया करो, क्लास को अटेंड किया करो, बिकॉज बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चंस होते हैं। करोगे शेयर या नहीं करोगे? देखो रक्षा बंधन पे एक बहन को एक गिफ्ट चाहिए होता है ना, रा, राखी बांधने का, तो वर्चुअली मैंने आपको राखी बांध दी, लेकिन what I want in return कि आप सभी लोग सभी लोग बहुत इसको शेयर करेंगे ताकि मैक्सिमम बच्चे हमारी क्लास में आ पाए। ठीक है, करोगे ना? ओके, सेशन को प्यार भरे नोट से स्टार्ट करेंगे। एक भाई और बहन का प्यार प्यार बहुत ही ज्यादा पवित्र होता है, तो उसी के साथ फटाफट से रेड हार्ट्स बनाएंगे और पहला क्वेश्चन हम लोग शुरू करेंगे जल्दी से। पहला क्वेश्चन आपके सामने है सिलॉक्स का, फटाफट से आपको थोड़ा सा टाइम दिया, आप सॉल्व करो, फिर मैं आपको करवाती हूँ जल्दी से। जैसे जिसका आंसर आता जाए आंसर अपना लाइव कमेंट्स में डालते जाना। आई वांट कि अभी जितने बच्चे बैठे हैं सभी के सभी रिप्लाई करेंगे लाइव कमेंट्स में कि मैम मेरा ये वाला आंसर आया और ये इस तरीके से बना है। आई वांट कि सभी लोग कमेंट करेंगे। पहला क्वेश्चन हमें क्या कहता है देखो, सबसे पहले बेसिक इन्फॉर्मेशन पढ़ेंगे। Which of the conclusion logically follows, यानी कि हमें ये वाला निकालना है जो बिल्कुल सही सही कंक्लूजन आ रहा है, जो लॉजिकली फॉलो कर रहा है। स्टेटमेंट से बनाएंगे only a few clocks are contacts. जिसको भी ओनली अ फ्यू वाले केस में दिक्कत आती है समझ लो, only a few clock are contact, all contact are gallery, some gallery is phone, all phone is setting. बन गया सभी का आंसर? क्या आ रहा है सभी का आंसर? क्या आ रहा है?
ठीक है, ठीक है भैया, ठीक है। बोलता है only a few clocks are contacts, ठीक है, और हमें ये देखना है which of the following logically follows. Some gallery being clock is a possibility, कुछ गैलरी क्लॉक हो जाए क्या ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है? यहाँ पे हमें सम वाला रिलेशन दिख रहा है। अगर कोई भी डेफिनेट केस होता है तो वो कभी भी पॉसिबिलिटी नहीं बन सकता। जो डेफिनेट केस होता है वो कभी भी पॉसिबिलिटी नहीं बन सकता। Some clock can be phone, तो क्लॉक हमारे फोन बन भी सकते हैं, नहीं भी बन सकते। बी ऑप्शन हमारा सही आ रहा है, लेकिन बाकी के ऑप्शन भी चेक करेंगे। All gallery can never be setting, सारी की सारी गैलरी कभी भी सेटिंग नहीं हो, हो सकती। अगर मैं इसको ऐसे भी बना दूं तो क्या कोई फर्क पड़ेगा क्वेश्चन में? कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो मतलब बन सकती हैं। सम फोन्स आर क्लॉक, कुछ फोन्स जो हैं वो क्लॉक हैं, तो मुझे इसमें कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं दिख रहा, इसलिए कैंसिल। हमारा ऑप्शन नंबर बी एकदम सही हुआ है। क्या सभी का सही आंसर निकला है? सभी का सही निकला है, वेरी गुड। मेरे को ऐसा लग रहा है कि सिलॉग्स इतने हम लोगों ने कर लिए कि आपका भी सिलॉग्स में एकदम कमांड बन गई है। अगला क्वेश्चन करेंगे फटाफट से। I want कि आज जितने हम लोग क्वेश्चंस करेंगे सभी के सारे के सारे क्वेश्चंस एकदम सही बनने चाहिए। जल्दी से, और कोई डाउट है तो मुझसे पूछ लेना, ठीक है? ओके, देखो, only a few cameras are calendar, सिर्फ कुछ ही कैमरा जो है वो कैलेंडर है। सम कैलेंडर, ये कैलेंडर, ये कुछ कैलेंडर क्या है? कैलकुलेटर है। All calculator are music, no camera is a game, कोई भी कैमरा गेम नहीं है। सबका सही बना है? बताएंगे। आंसर आता जाए तो सभी के सभी बच्चे आंसर अपना बता देंगे। पहला बोलता है सम कैमरा आर कैलकुलेटर, कुछ कैमरा कैलकुलेटर है, मुझे डेफिनेट रिलेशन नहीं दिख रहा, कैंसिल आउट कर दो। No no music is a game, कोई भी म्यूजिक गेम नहीं है, तो म्यूजिक और गेम के बीच में मुझे कोई डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन नहीं दिख रहा, इसलिए ये भी गलत हो जाएगा। All calendar can never be calculator, सारे के सारे कैलेंडर कभी भी कैलकुलेटर नहीं हो सकते। देखो अगर मैं कैलकुलेटर को ऐसे बना दूं तो क्या कोई भी स्टेटमेंट गलत प्रूव हो रही है? हमें चाहिए था सम कैलेंडर आर कैलकुलेटर, तो सम कैलेंडर आर कैलकुलेटर चाहिए। अच्छा, all calendar can never be calculator, all calendar can never be calculator. अगर मैं इधर से देखूं तो सम कैलेंडर आर कैलकुलेटर, इधर से some calendar are calculator, all बनेगा ना इधर से, तो ऑल कैलकुलेटर आर म्यूजिक, ठीक है। ये बोलता है all calendars can never be calculator, सारे के सारे कैलेंडर्स कभी भी कैलकुलेटर नहीं हो सकते। अगर मैं सारे के सारे कैलेंडर को कैलकुलेटर के अंदर डाल दूंगी तो सम कैलेंडर आर कैलकुलेटर में मुझे दिक्कत लग रही है, लेकिन हम आगे वाला चेक करते हैं। Some camera being music is a possibility, कुछ कैमरा म्यूजिक हो, कुछ कैमरा म्यूजिक हो, ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है, तो पॉसिबिलिटी तो हो सकती है। अपने इसको इग्नोर कर देते हैं क्योंकि सम और ऑल वाला केस कैन नेवर भी पूछे, अगर ऑल और सम वाला केस है तो इसमें से कुछ ना कुछ तो रास्ता निकल ही जाएगा, तो ई ऑप्शन कैंसिल करेंगे, ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा।
ठीक है, देखो सबको समझ में आ गया। ऑप्शन नंबर डी, जो एग्जैक्ट बन रहा है हम उसको बनाएंगे, जो एग्जैक्ट बन रहा है उसको बनाएंगे। तो ये तो हो गया गलत, तो सिर्फ यही बन सकता है। क्लियर हो गया सबको? अगला क्वेश्चन करेंगे जल्दी से, बन जाए तो बताना, आंसर बताओ फटाफट से। बेसिक इंफॉर्मेशन में बोलता है which of the conclusion logically does not follow. अच्छा, मेरे को अभी अभी सभी के सभी बच्चे बताएंगे कि किसने यहाँ पे डज नॉट नहीं पढ़ा था। आप में से मैक्सिमम बच्चे होंगे जिसने यहाँ पे डज नॉट नहीं पढ़ा होगा। बताओ बताओ किसने डज नॉट नहीं पढ़ा था यहाँ पे, जल्दी बताओ मेरे को, सारे क्वेश्चन गलत हो जाएंगे नहीं तो। बोलता है ऑल कैथोड आर एनोड, सारे के सारे कैथोड जो है वो एनोड हैं। Only a few cathode are atom, all molecule are atom, no molecule is electron. बन गया? कौन सा गलत है वो निकालना है। देखो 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 देखो, सबका गलत हुआ ना, हो गया गलत, वेरी गुड। यही पेपर में गलती करोगे आप लोग। बोलता है all molecules can be anode, सारे के सारे मॉलिक्यूल्स एनोड हो सकते हैं, तो मॉलिक्यूल को इसमें डाल दो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, एनोड बन सकते हैं, ये तो सही है, ये तो सही है, हमें गलत वाला निकालना है। Some electron being cathode is a possibility, कुछ इलेक्ट्रॉन कैथोड बन जाए, कैसी पॉसिबिलिटी हो सकती है? देखो ऐसा कुछ था है ना, कोई भी मॉलिक्यूल एटम नहीं है ना। लो जी, हो सकता है क्या? बन सकता है, तो ये भी बन सकता है। All cathode can be molecule, सभी के सभी कैथोड मॉलिक्यूल बन सकते हैं। क्या सभी के सभी कैथोड मॉलिक्यूल बन सकते हैं? तो देखो all cathode can be molecule. अगर मैं सारे के सारे कैथोड को मॉलिक्यूल में डाल दूं तो कैसा डायग्राम बनेगा? कुछ इस तरीके का। और अगर इसको मैंने मॉलिक्यूल में डाल दिया तो मेरे को एटम कुछ इस तरीके से बनाना पड़ेगा।
तो यहाँ पे ओनली अ फ्यू वाला रिलेशन खत्म हो रहा है। इधर सम का एटम के साथ था, बाकी पोर्शन में सम नॉट का था, तो इधर से सम और सम नॉट वाला खत्म हो रहा है, रिलेशन खत्म हो रहा है, तो ये वाला हमारा गलत होगा, ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो जाएगा। देखो सभी का गलत था, ये वाला सभी का गलत था। समझ में आई मिस्टेक कहाँ पे कर रहे हो? All atoms can not be electron, सारे के सारे एटम्स कभी भी इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकते, तो हो सकते हैं यार। अच्छा, कैन नॉट बी इलेक्ट्रॉन्स, हाँ तो कभी भी नहीं हो सकते क्योंकि एटम का ये वाला जो पार्ट है ये कभी भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो ये भी सही है, तो गलत हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करें। देखो इसमें भी डज नॉट फॉलो है, तो आराम से करना। हर एक पजल को सॉल्व करने का आइडियल टाइम बहुत अलग होता है। मैं ऐसे नहीं बोलूंगी स्टैंडर्ड टाइम सभी पजल को सॉल्व करने का सेवन मिनट्स होगा, किसी में पांच मिनट भी लगेंगे, किसी में चार भी लगेंगे, किसी में दस भी लगेंगे। तो पजल के ऊपर डिपेंड करता है वो कैसी पजल है। मैम क्या हिंदी और English लैंग्वेज पर नॉर्मलाइजेशन होता है लैंग्वेज पेपर में? बिकॉज हिंदी करना मुश्किल, हिंदी करना आसान है कंपेयर टू English. देखो नॉर्मलाइजेशन होता है तो उसमें किसी सेक्शन को देखा नहीं जाता, नॉर्मलाइजेशन तो नॉर्मलाइजेशन ही होता है, फिर सभी सेक्शंस में होगा। टफ इजी के लिए उसने आपको, एग्जामिनर ने आपको दे दिया कि आप English हो या हिंदी लो, वो आपके ऊपर है। अब नॉर्मलाइजेशन करना उनके हाथ में है। चलो जी, सम इंस्टाग्राम इज ट्विटर, कुछ इंस्टाग्राम ट्विटर है। All Twitter is Hotstar, all Spotify is Hotstar, सारे के सारे स्पॉटिफाई हॉटस्टार है, या फिर इसको ऐसे बना देते हैं, ठीक है। नो ट्विटर इज नौकरी, कोई भी ट्विटर नौकरी नहीं है। सम स्पॉटिफाई कैन बी नौकरी, कुछ स्पॉटिफाई नौकरी हो सकते हैं, हो सकते हैं, हो सकते हैं। इन दोनों के बीच में कोई डायरेक्ट नेगेटिव रिलेशन नहीं है तो काट दो, क्योंकि हमें गलत वाला चाहिए। ऑल नौकरी कैन बी हॉटस्टार, क्या सारे के सारे नौकरी हॉटस्टार हो सकते हैं? तो हॉटस्टार का ये वाला सर्कल बड़ा कर लो। क्या कोई स्टेटमेंट गलत प्रूव हो रही है? नहीं हो रही, तो ये भी हो सकता है। सम इंस्टाग्राम इज नॉट नौकरी, कुछ इंस्टाग्राम नौकरी नहीं है, तो इंस्टाग्राम वाला ये वाला पोर्शन ट्विटर में आ रहा है, है ना, ये ट्विटर में आ रहा है और ये वाला पोर्शन कभी भी नौकरी नहीं हो सकता। Some Twitter can be Spotify, कुछ ट्विटर जो है वो स्पॉटिफाई हो सकते हैं, तो इसको ऐसे कर दो, हो जाएंगे स्पॉटिफाई। लास्ट ही बचता है, इसको भी चेक कर लो। ऑल इंस्टाग्राम कैन बी नौकरी, सारे के सारे इंस्टाग्राम क्या नौकरी हो सकते हैं? ऑल इंस्टाग्राम कैन बी नौकरी। अच्छा, क्या सारे के सारे इंस्टाग्राम नौकरी हो सकते हैं? सारे के सारे इंस्टाग्राम कभी भी नौकरी नहीं हो सकते, क्योंकि इंस्टाग्राम का जो ये वाला पोर्शन है वो नौकरी के अंदर आ रहा है, तो ये वाला हमारा स्टेटमेंट जो है वो फॉल्स हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई। सभी का सही बना है? ओके, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे फटाफट। ये आपके लिए मशीन इनपुट आउटपुट का क्वेश्चन है। लास्ट जो हमने सेशन किया था उसमें सभी को मशीन इनपुट आउटपुट बहुत पसंद आया था और आप लोगों ने बोला था मैम और क्वेश्चंस लेके आओ, तो मशीन इनपुट आउटपुट का क्वेश्चन मैं ले आई हूँ। कोडिंग डिकोडिंग में मशीन इनपुट आउटपुट में हमें सबसे पहले ये देखना होता है कि उसने अगर वर्ड दिए हैं, मैं आपको बेसिक बता देती हूँ फिर आप आइडेंटिफाई करना, और नंबर दिए हैं, इनका जो अरेंजमेंट है, इनका जो ऑर्डर है, वो कैसे लेके आ रहा है, मतलब कैसे कैसे हर एक स्टेप में वो चेंज कर रहा है। तो एवरी स्टेप में, ईच एंड एवरी स्टेप में आपको चेंज नोटिस करना है कि कौन सा आगे जा रहा है और कौन सा पीछे आ रहा है, कौन सा वर्ड आगे आ रहा है, कौन सा नंबर आगे आ रहा है। सबसे पहले आपको चेंज नोटिस करना है, उसके बाद आप देखोगे कि किस चीज के अकॉर्डिंग वो चेंज कर रहा है। यानी कि वर्ड की अगर मैं बात करूं तो आप काउंट करोगे नंबर ऑफ लेटर्स, कुछ कुछ कॉन्सेप्ट होते हैं, number of consonant, number of vowel, ठीक है। Place value of letters, place value of letters लेंगे, यानी कि जैसे ए वन पे आता है, बी टू पे आता है, सी थ्री पे आता है, डी फोर पे आता है, तो ये प्लेस वैल्यूज होती हैं। और इन प्लेस वैल्यूज को आप प्लस माइनस मल्टीप्लाई और डिवाइड के तौर पे भी देख सकते हो कि क्या इसमें लॉजिक जो है वो लग रहा है। सबको समझ में आ गई? रिवर्स लेटर्स भी देख सकते हो कि किसी लेटर का ऑपोजिट क्या होता है, जैसे ए का ऑपोजिट जेड होता है, बी का ऑपोजिट वाई होता है, इस तरीके से रिवर्स वाला भी देख सकते हो। और नंबर में वो क्या खेल खेलता है, नंबर में वो खेलता है sum of digits, difference of digits, multiplication, division, ठीक है। बाकी वो ऑल्टरनेटिवली भी देख लेगा कि फर्स्ट डिजिट और सेकंड का प्लस है, इन दोनों का प्लस है, इन दोनों का माइनस है, तो खेलेगा वो प्लस माइनस के साथ, लेकिन आपको ऑर्डर चेक करना पड़ेगा कि उसने वर्ड्स को, लेटर्स को किस ऑर्डर में लिया है, नंबर को किस ऑर्डर में लिया है। अब प्लेस वैल्यू ऑफ लेटर्स आप किसी भी लेटर की देख सकते हो। Place value of first letter, common common वो ये देखता है, last letter, second letter, second last letter, जो कॉमन चीजें हैं, और मिडल लेटर, इस चीज पे वो ध्यान रखता है। अब मैंने आपको बेसिक्स बता दिए, बेसिक्स आपके सामने एकदम परोस के रख दिए हैं। अब आपको चेक करना है कि उसने कैसे चेंज किया और किसमें किया, हर एक स्टेप में वो कितने वर्ड लेके आया, कितने नंबर लेके आया, और वो वर्ड और नंबर क्यों लेकर आया। यार यहाँ पे कुछ फ्लिकरिंग हो रही है क्या? एक बार मेरे को बताओ, स्क्रीन आपको क्लियर दिख रही है क्या? सभी बच्चे बताओ मेरे को, आपको स्क्रीन क्लियर दिख रही है क्या? कुछ फ्लिकरिंग टाइप तो नहीं हो रहा? और रिवर्स जिसको नहीं आता है, रिवर्स अल्फाबेटिकल ऑर्डर, तो रिवर्स अल्फाबेटिकल ऑर्डर कुछ इस तरीके का होता है, ए का ऑपोजिट जेड, बी का वाई, सी का एक्स, डी का डब्ल्यू, ई का वी, और प्लेस वैल्यू इसके ऊपर ही लगा दिया करो। तो मैंने आपको यहाँ पे सब कुछ लिख के दे दिया। अब आपको एक बार गेस करने का टाइम दे रही हूँ ताकि आपको पता चल सके कि एग्जामिनेशन में अगर मैं करूंगा तो इस तरीके से मुझे ढूंढना पड़ेगा। खुद से जब प्रैक्टिस करते हैं ना तो अच्छे से ध्यान रह जाता है। लो जी, दो मिनट का टाइम दे रही हूँ, थोड़ा सा इसको देख लो, फिर मैं आपको क्वेश्चन कराना शुरू करती हूँ। ओके, जल्दी से, कोई डाउट है तो पूछ लो। अच्छा, फ्लिकरिंग होता है कभी कभार, मैं इसको थोड़ा सा सेट कर दूं।
अब नहीं होगा देखो, ठीक है, अब नहीं होगा। अगर आप आइडेंटिफाई कर लो तो मुझे बताना, मैं सॉल्व करवाना शुरू करूंगी। लेकिन जो चीजें मैंने बताई हैं उन चीजों से शुरू करोगे तो आपको कुछ कुछ आइडिया लग जाएगा। एक चीज भी आपने डिकोड कर ली तो मजा आ जाएगा फिर करने में। लगा कुछ समझ में? बताओ बताओ, चुप करके मत बैठो, कुछ तो बोलो। करें स्टार्ट? चलो जी, ज्यादा टाइम आपका नहीं लेंगे। सबसे पहले उसने इनपुट दिया, इनपुट के बाद लास्ट वाला उसने स्टेप आउटपुट में दिया। हमेशा इनपुट से ऊपर वाला जो मतलब जो एडजेसेंट स्टेप्स होते हैं वो एक दूसरे के इनपुट आउटपुट होके निकलते हैं। जैसे इनपुट का आउटपुट फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट से सेकंड, सेकंड से थर्ड, थर्ड से फोर्थ, फोर्थ से फिफ्थ। सबको समझ में आया? अब मेरे को ऑर्डर देखना है कि उसने किस ऑर्डर में नंबर और लेटर्स को चेंज किया। सबसे पहले देखो, आप अगर कॉमन चीजें निकालो तो यहाँ पे इस सेंटेंस में यहां से आपको कॉमन दिख रहा है, ये चीज दिखा कॉमन दिखा। उसने जर्सी हटाया इस स्टेप से, जर्सी हटा के उसने आगे डाल दिया और सेवन टू सिक्स फोर हटा के उसने आगे डाल दिया, बाकी स्टेप सेम है। ये चीजें आपको मैंने चेंज नोटिस करने को कही थी। फर्स्ट स्टेप से सेकंड स्टेप में उसने ये चीजें तो कांस्टेंट रखी, ठीक है। उसके बाद उसने डिफर उठा के आगे रख दिया और three four three five four one उठा के आगे रख दिया। यानी कि हर स्टेप में वो एक वर्ड ले रहा है, एक वर्ड ले रहा है और एक नंबर ले रहा है जिसको वो इकट्ठा रख के चेंज कर रहा है। और बाकी का देखो five two one nine, nine two eight six, winter, pocket, four two one seven और लेगेसी सेम है, सब चीजें सेम है। अब यहां तक फिर उसने कांस्टेंट कर दी जो उसने चेंजेस किए थे। अब चेंज उसने कहां पे किया, उसने लेगेसी उठाया और उसने फोर टू वन सेवन उठाया, ठीक है। इसको काट दो, बाकी का स्टेप सेम है, बाकी का सेम है। अब उसने कहा चेंज किया, अब उसने लेगेसी तक चेंज किया था उसको कांस्टेंट रख दिया, मतलब जो वो चेंज करता जा रहा है उसको वो किसी भी स्टेप में हिला नहीं रहा। जो उसने चेंजेस किए उसने सारे स्टेप्स में सेम सेम रख दिए।
चेंजेस के अगले क्या किया, उसने विंटर उठाया, उसने nine two eight nine eight two six उठाया और बाकी का स्टेप ऐसे ही रहने दिया, है ना। और फिर उसने लास्ट में जो बचा पॉकेट और फाइव टू वन नाइन वो रख दिया। सबसे पहले वो वर्ड को प्लेस कर रहा है, फिर वो नंबर को प्लेस कर रहा है, फिर वर्ड कर रहा है, फिर नंबर कर रहा है, फिर वर्ड कर रहा है, फिर नंबर कर रहा है। ठीक है। अच्छा, किसी को समझ नहीं आया? सबको ये तो समझ में आ गया कि उसने सबसे पहले वर्ड को रखा, फिर नंबर को रखा, फिर वर्ड को रखा, फिर नंबर को रखा। सबको समझ में आ गया? ठीक है, इतना समझ में आ गया। स्टेप बाय स्टेप देखेंगे, आपको सब चीजें समझ में क्लियर होने लगेंगी। देखो, ओके, आपको बेसिक चीज समझ में आ गई कि मैंने क्या चीजें डिकोड की। अगर आपने इतना भी डिकोड किया तो भी वेल एंड गुड, अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो वेरी गुड, आपने इतना भी डिकोड कर लिया तो। अब देखो, सबसे पहले वो जर्सी को लेके आया, जर्सी को जिसको वो पहले ला रहा है उसको नंबर वन दे दो, फिर वो लाया डिफर को, फिर वो लाया लेगेसी को, ठीक है, फिर वो विंटर को लेके आया, विंटर को लाया, लास्ट में वो पॉकेट को लाया। जैसे जैसे आपके पास वर्ड्स आते जाएं आप उनको नंबरिंग देंगे कि सबसे पहले वो किसको लाया, फिर वो डिफर को लेके आया, फिर विंटर को लेके आया, फिर पॉकेट को लेगेसी को लेके आया, जो भी है, और उस तरीके से आपने नंबरिंग डाल दी। उसी तरीके से हम लोग नंबर में देखेंगे तो आपको पेयर बनाना है। पेयर कैसे बनाना है? जैसे सबसे पहले वो सेवन टू सिक्स फोर को लेके आया तो इसको वन नंबर दे दो, क्योंकि वर्ड और नंबर ये दोनों साथ में है, ठीक है। डिफर के साथ वो लाया थ्री फाइव फोर वन को, तो थ्री फाइव फोर वन को आप टू नंबर दे दोगे क्योंकि इसकी पेयरिंग हो गई डिफर के साथ, सॉरी। उसके बाद लेगेसी के साथ वो फोर टू वन सेवन को लाया तो इन दोनों की पेयरिंग हो गई। विंटर के साथ वो नाइन टू एट सिक्स को लाया तो ये हो गया, और ये रह गया फिफ्थ में। क्या सबको नंबरिंग समझ में आ गई? हमने नंबरिंग किस तरीके से दी है, फटाफट से बताओ, सबको नंबरिंग समझ में आ गई? इसके अलावा कुछ समझ नहीं आया? वैष्णवी और जितने बच्चे भी यहाँ पे बैठे हैं टेंशन मत लो, अभी मैं आपको सारा कुछ क्लियर कर दूंगी इसने क्या किया। मैंने अभी आपको अभी तक आपको दो स्टेप्स बताए कि आपको सबसे पहले चेंज नोटिस करना है, उसने चेंजेस कैसे किए, और चेंजेस के अकॉर्डिंग आपको नंबरिंग देनी है। सबको क्लियर है? उसके बाद देखेंगे। अब अगर मैं देखूं, वो जर्सी को लेके आया, फिर डिफर को लेके आया, विंटर को लेके आया, फिर वो लाया जर्सी को लाया, डिफर को लाया, लेगेसी को लाया, विंटर को लाया, पॉकेट को लाया। अगर मैं सबके नंबर ऑफ लेटर्स देखूंगी इसके अंदर तो सबके सिक्स है, सबके नंबर ऑफ लेटर्स सेम है, सबके नंबर ऑफ वॉवल्स हमेशा दो हैं, नंबर ऑफ वॉवल्स दो हैं, सबके नंबर ऑफ वॉवल्स दो है, कोई फर्क नहीं पड़ता, सबके नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट्स चार हैं। तो यहाँ पे number of letter, number of consonant, number of vowel का कॉन्सेप्ट तो गया।
गया, क्योंकि नंबर ऑफ लेटर भी सेम है, नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट भी सभी में सेम है, नंबर ऑफ वॉवल भी सेम है। अब अगर मैं इसके अकॉर्डिंग देखूं कि कौन सी अल्फाबेटिकल सीरीज में पहले आ रहे हैं, तो अगर मैं ए बी सी डी के अकॉर्डिंग देखूं तो सबसे पहले डी लगना चाहिए था, फिर मेरे पास एल लगना चाहिए था, जे एल लगना चाहिए था, फिर मेरे पास लगना चाहिए था पी और डब्ल्यू, जो कि नहीं लग रहा। मतलब अल्फाबेटिकल सीरीज के अकॉर्डिंग असेंडिंग में भी नहीं है और डिसेंडिंग में भी नहीं है। नहीं है? समझ में आया? ठीक है, हिला भी नहीं क्वेश्चन, इसीलिए ही आपको समझ में आएगा। अब मैंने आपको कहा था कि आप क्या करेंगे, प्लेस वैल्यू ऑफ लेटर्स देखेंगे। मैंने रिवर्स भी, रिवर्स नहीं चेक किया ना मैंने, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अगर मैं लास्ट लेटर को भी देखती हूँ, फर्स्ट लेटर मैंने देख लिया, नहीं हुआ कुछ। लास्ट लेटर अगर मैं अल्फाबेट सीरीज के अकॉर्डिंग देखूं तो क्या ये डिसेंडिंग ऑर्डर में लगा है? नहीं लगा, डिसेंडिंग ऑर्डर में भी नहीं लगा हुआ, कोई बात नहीं। तो अल्फाबेटिकल सीरीज वाला कॉन्सेप्ट भी गया। अब मैं लगाऊंगी प्लेस वैल्यूज, ठीक है। जे की प्लेस वैल्यू क्या होती है, यहां से देखो टेन होती है, डी की प्लेस वैल्यू फोर होती है, एल की बारह होती है, विंटर की डब्ल्यू की तेईस होती है, पॉकेट पी की कितनी होती है, सोलह होती है। इसको भी अगर मैं लगाऊं तो भी नहीं लग रहा, ठीक है। अगर मैं इनकी डिजिट्स भी ऐड कर लूं, मान लो one plus zero is one, four three five seven, तो भी कोई कॉन्सेप्ट नहीं लग रहा, क्योंकि ना तो ये असेंडिंग में है ना डिसेंडिंग में है, कोई बात नहीं। लेकिन मैं प्लेस वैल्यू को लिख के रखूंगी क्योंकि मुझे इसके अलावा कोई कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा। अब प्लेस वैल्यू मैं देखूंगी एकदम लास्ट लेटर की क्या है, क्योंकि मैंने फर्स्ट लेटर चेक किया, अब मेरा बारी है लास्ट लेटर चेक करने की। लास्ट लेटर की प्लेस वैल्यू पच्चीस हो गई, आर की हो गई कितनी, अठारह हो गई, अठारह हो गई ना, वाई की पच्चीस हो गई, अठारह हो गई, टी की बीस हो गई। क्या सबको समझ में आया? मेरा ये वाला कॉन्सेप्ट काम नहीं किया, अल्फाबेटिकल सीरीज वाला कॉन्सेप्ट काम नहीं किया, बचा है ये प्लेस वैल्यू ऑफ लेटर्स, ठीक है। अब देखो कैसे करेंगे। अगर मैं लास्ट लेटर की भी प्लेस वैल्यू देखूं तो ये लोग भी डिसेंडिंग ऑर्डर में नहीं लगे हुए, असेंडिंग ऑर्डर में भी नहीं लगे हुए, और अगर इनका मैं सम करूंगी तो seven nine seven nine two, ये भी किसी ऑर्डर में नहीं है। अब मेरे पास फर्स्ट लेटर की प्लेस वैल्यू है, मेरे पास लास्ट लेटर की प्लेस वैल्यू है, क्यों ना इन दोनों को ऐड करके देख लिया जाए। ऐड करके देख सकते हैं ना, क्योंकि मेरे पास कॉन्सेप्ट तो यही बचता है ना, फर्स्ट और लास्ट का जब हो जाए उसके बाद ये वाली डिजिट्स आप ही लाना, सेकंड सेकंड लास्ट और मिडल वाली। अगर मैं इन दोनों को ऐड करूं तो बनता है थर्टी फाइव, इन दोनों को ऐड करूं बनेगा ट्वेंटी टू, ऐड करूंगी बनेगा थर्टी सेवन, ऐड करूंगी बनेगा कितना फोर्टी वन, ऐड करूंगी बनेगा थर्टी सिक्स। ये भी असेंडिंग ऑर्डर में डिसेंडिंग ऑर्डर में नहीं है जब मैंने ऐड किया। अच्छा, अब ऐड कर लिया तो अब माइनस करके देख लो। अभी आपने ऐड करके देखा, अब आप माइनस करके देख लो। पंद्रह, चौदह, तेरह, कितना हो जाएगा सात और चार। लो जी आ गया।
आपके पास क्या आया? जब मैंने प्लेस वैल्यू ऑफ फर्स्ट और लास्ट लेटर को ऐड किया मेरे पास कुछ नहीं आया। मैंने जब प्लेस वैल्यू ऑफ फर्स्ट और लास्ट लेटर को माइनस किया तो मेरे पास ये जो माइनस की डिजिट्स आ रही हैं ये क्या आ रही हैं? डिसेंडिंग ऑर्डर में। किस ऑर्डर में आ रही है? डिसेंडिंग ऑर्डर में आ रही हैं। कुछ कुछ हिंट मिला इसने कैसे किया? अब आप बोलो कि मैम अगर ये डिसेंडिंग में भी ना आई हो, हो, आई होती तो हम लोग क्या करते? फिर हम लोग सेकंड को चेक करते, सेकंड लास्ट को चेक करते, और मिडल इसमें बन नहीं सकता क्योंकि मिडल हमारे दो होंगे। हर एक वर्ड में हमारे पास मिडल दो होंगे ना, एक दो तीन चार पाँच छह, हमारे पास हर वर्ड में मिडल दो होंगे, तो फिर मिडल के दो लेने पड़ते, उसमें आपको प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई करना पड़ता। अब क्योंकि हमारा इसमें आ गया तो हमने आगे चेक नहीं किया, बट फिर भी अगर आपको सेकंड सेकंड लास्ट से चेक करना है तो मैं चेक करके बता देती हूँ। आपको डिफरेंस लेना है ना, ये ऐड करना है, फाइव और फाइव का डिफरेंस होता है जीरो, ऐड होता है टेन, वन और फाइव का डिफरेंस होता है फोर, ऐड होता है कितना, टेन और नाइन और फाइव फोर्टीन, ऐड अगर मैं करूं तो फाइव और थ्री सेवन, तो ऐड में भी कुछ नहीं बन रहा। सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फाइव और फाइव जीरो, फोर, इसको सब्ट्रैक्ट कर दो टू, इसमें भी नहीं बन रहा कोई भी ऑर्डर। तो आप क्या करेंगे, फर्स्ट और लास्ट लेटर से जब मेरा आ गया तो सेकंड और सेकंड लास्ट से भी आप प्लेस वैल्यू चेक करके देख लो, नहीं बनेगा। ठीक है, इतने नाटक हैं इस क्वेश्चन के, हम्म बहुत नाटक है इस क्वेश्चन के। वही नाटक है जो हमारे बॉयफ्रेंड्स गर्लफ्रेंड्स करते हैं, है ना। मैं ये नहीं बोलूंगी सिर्फ लड़कियां नाटक करती हैं, भैया लड़के भी बहुत नाटक करते हैं। क्यों लड़कियां सहमत हो ना मुझसे? अब लड़के बोलेंगे मैम लड़कियां नाटक करती हैं, लड़के बोलेंगे मैम लड़कियां बोलेंगी मैम लड़के नाटक करते हैं, वाइसे वर्सा, है ना, ऐसे ही बोलोगे ना। तो नाटक तो सभी लोग करते हैं भैया, तो क्वेश्चन क्यों नहीं करेगा, क्वेश्चन भी नाटक करेगा। अच्छा अंजलि बोल रही है मैम सब चेक कर लिया था बस इसको छोड़ के। हाँ अभी नंबर बाकी है, एक बार मुझे सब लोग बता दो कि सभी को वर्ड का पैटर्न समझ में आ गया कि उसने फर्स्ट और लास्ट लेटर की प्लेस वैल्यू ली है और उसको डिसेंडिंग ऑर्डर में डाला है। वर्ड का सबको समझ में आ गया? अब हम नंबर पे आते हैं। देखो जी नंबर पे आते हैं। उसने लगाया सबसे पहले seven two six four three five four one, इसको मैं इरेज कर दूं क्योंकि मुझे नंबर को देखना ना। चलो जी हो गया जी, थोड़ी बहुत शांति तो मिली। Seven two six four three five four one four two one seven nine two eight six और फाइव टू वन नाइन, उसने इसी ऑर्डर में लगाए। सबसे पहले सबका एडिशन कर लो, सबका एडिशन मैं करूंगी कितना आएगा, seven plus two nine, nine nine plus nineteen हो गया, एट और नाइन और फोर थर्टीन हो गया, सेवन और सेवन फोर्टीन फिफ्टीन हो गया, सेवनटीन और एट कितना हो गया, पच्चीस हो गया, और टेन और सेवन सेवनटीन हो गया। अच्छा, जब भी ऐड करोगे ना तो टिल वन डिजिट तक भी ऐड करके देख लिया करो, ठीक है। इसमें एक और कॉन्सेप्ट आता है, जब भी आप चीजों को ऐड करते हो ना, ऐड या सब्ट्रैक्ट, तो उसमें से क्या करो, आगे वाले दो नंबर्स को भी ऐड या सब्ट्रैक्ट करके देख लिया करो। कई बार एग्जामिनर ये वाला कॉन्सेप्ट भी डाल देता है। इससे ऑर्डर मुझे नहीं पता चल रहा, इन दोनों को ऐड करेंगे तो आएगा टेन, तो वन प्लस जीरो is one, दोनों को ऐड करेंगे आएगा फोर, दोनों को ऐड करेंगे आएगा सिक्स, दोनों को ऐड करेंगे आएगा सेवन, दोनों को ऐड करेंगे आएगा एट। आपको दिख गया कि इसने सभी डिजिट का एडिशन किया है अप टू वन डिजिट। जब तक एक डिजिट नहीं आती तब तक वो ऐड करता गया और सभी को उसने असेंडिंग ऑर्डर में लगा दिया। आ गया समझ सबको? उसने सभी डिजिट्स को ऐड किया और उसने क्या किया, उसने क्या किया, अप टू वन डिजिट ले गया और असेंडिंग ऑर्डर में सबको डाल दिया। अब आप बोलोगे मैम इसके अलावा और कौन सा कॉन्सेप्ट लग सकता था, इसके अलावा और कॉन्सेप्ट क्या लग सकता था? देखो मुझे पैटर्न समझ में आ गया, लेकिन मैं आपको कॉन्सेप्ट सारे बताऊंगी। वो कर सकता था डिजिट्स को माइनस, जैसे फर्स्ट और लास्ट का एडिशन लेके इन दोनों को माइनस किया, जैसे सेवन प्लस फोर कितना हुआ इलेवन, इलेवन माइनस एट हुआ थ्री, इनका डिफरेंस ले सकता था वो, ऐसा पैटर्न भी आता है। फोर माइनस नाइन कितना हो जाएगा माइनस फाइव, यहां से करेंगे तो इलेवन माइनस थ्री कितना हो जाएगा एट, यहां से माइनस करेंगे तो फिफ्टीन माइनस टेन हो जाएगा फाइव। तो आपको यहां से क्या दिखता, कुछ पैटर्न दिखता जो कि आपको समझ नहीं आ रहा। और वो क्या कर सकता था, और वो कौन सा कॉन्सेप्ट के साथ खेल सकता था, देखो वो करता था इनको ऐड, इनको ऐड और इनका डिफरेंस, इनको ऐड किया, इनको ऐड किया, डिफरेंस ले लिया, ये भी कर सकता था। या फिर वो कर सकता था इनको ऐड किया, इनको ऐड किया, डिवाइड या मल्टीप्लाई लगा दिया, ठीक है। ज्यादा वो डिवाइड मल्टीप्लाई नहीं देता, ज्यादातर खेलता है प्लस और माइनस से। तो प्लस और माइनस आपको सारे डिजिट्स का करके देख लेना है। एक कॉन्सेप्ट और लगता है कि फर्स्ट और लास्ट का डिफरेंस ले लो, फर्स्ट और लास्ट डिजिट्स का डिफरेंस लेके देख लेते हैं आ रहा है या नहीं आ रहा है। देखो थ्री आ जाएगा, टू आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, थ्री फोर, तो कोई पैटर्न नहीं बना ना क्योंकि बीच में टू आ गया, तो इसका भी कोई पैटर्न नहीं बना। इनको ऐड भी करके देख लो, इलेवन आया, फोर आया, इलेवन आया, फिफ्टीन आया, इसका भी कोई पैटर्न नहीं बना। तो ऑल्टरनेटिवली भी कोई पैटर्न नहीं बना, किसी का कोई पैटर्न नहीं बना, तो दैट मीन्स हम लोग किसको कंसीडर कर लेंगे, एडिशन वाले पैटर्न को कंसीडर करेंगे कि उसने अप टू वन डिजिट तक, जब तक एक डिजिट नहीं आ जाती उसने ऐड कर दिया और बाकी के उसको क्या कर दिया और कोई भी नहीं लगा। इन प्लेस ऑफ फोर्टीन फिफ्टीन आएगा, कहाँ पे फिफ्टीन आएगा? अच्छा कुछ प्लस माइनस में मिस्टेक हो गई हो तो देख लो यार, मेरे को बता दो कौन सा फोर्टीन फिफ्टीन कह रहे हो, मैं फिर भी लगा देती हूँ।
पैटर्न सबको समझ में आ गया? पैटर्न सबको समझ में आ गया क्या? आप इसको कह रहे हो क्या? इसमें कह रहे थे क्या मुझे? बताओ जल्दी। अब ये इनपुट है हमारा, इससे आउटपुट बनाएंगे, मजा आएगा आउटपुट बनाने में, मेरे साथ साथ बनाते जाना। और जिसने 14 15 पूछा था एक बार मुझे बता दो, मैं क्लियर कर देती हूँ। ये हमारे पास इनपुट आउटपुट है। सबसे पहले हम क्या देखेंगे, वर्ड्स और नंबर्स को नंबरिंग देंगे, कौन सा पहले स्थान पे आएगा, कौन सा दूसरे स्थान पे आएगा। चलो जी, हम लोग सबसे पहले ऐड कर लेते हैं नंबर्स को, थोड़ा सा इजी टास्क है। 15 plus 1 16, 16 plus 2 is 18, 18 आया, 8 प्लस 1 इज 9। कैसे किया मैंने, 15 हो गया, 15 plus 1 is 16, 16 plus 2 is 18, 18 को भी उसने अप टू 1 डिजिट किया, मतलब 1 प्लस 8 9 बन गया। 8 plus 8 is 16, 16 plus 6 is 22, 22 plus 4 is 26, I am sorry, 22 plus 4 is 26, तो 2 प्लस 6 हो जाएगा 8। आगे देखो, 8 plus 8 is 16, 16 plus 3 is 19, 1 plus 9 is 10, 10 plus कितना हो जाएगा 1, यही बनेगा ना। 8 और 8 16, 16 प्लस 3 इज 19, तो 19 में 1 प्लस 9 इज 10, 10 में भी 1 प्लस 0 इज 1, 5 प्लस 5 इज 10, 10 और 10 इज 20, 2 प्लस 0 इज 2। बता दो सही बना है क्या, बता दो बता दो। अच्छा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ब्लर हो रहा है क्या? अब साफ है, अब क्लियर है क्या? बता दो एक बार सब लोग। इसको थोड़ा और सही कर देती हूँ यार, ये ना कैमरा में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, ये ब्लर हो जाता है बार बार। अब बताओ, अब साफ है क्या? चलो जी, हमने सबसे पहले नंबरिंग दे दी है, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट और लास्ट की प्लेस वैल्यू देखेंगे। 18 20, 18 प्लस 20 कितना होगा? हमने वर्ड्स में ऐसे ही किया था ना, नंबर्स में ऐसे ही किया था, ठीक है। उसके बाद हमने इसमें क्या किया था, दोनों का डिफरेंस लिया था, 18 और 20 का डिफरेंस हो जाएगा 2, और एच का होता है 8, टी का होता है 20, ये हो जाएगा 12, डिफरेंस हो जाएगा 12। एस का होता है 19, एल का होता है 12, डिफरेंस हो जाएगा 7। एम का होता है 13, जी का होता है 7, डिफरेंस कितना हो जाएगा 6, और एफ का हो जाएगा 6, वाई का हो जाएगा 25, डिफरेंस हमारे पास कितना आएगा 19। डिफरेंस आ गए और नंबर्स आ गए, आ गए।
थ्री टू वन सिक्स का रह गया क्या? अच्छा ये रह गया, ठीक है, इसको भी लगा देते हैं। Three plus two is five, five plus one is six, six plus six is twelve, two plus one is three. हो गया एडिशन सब्ट्रैक्शन हमने सब लिख दिया। अब हम इसको नंबरिंग दे देते हैं। सबसे पहले मैं दूंगी किसको, वर्ड्स को दूंगी। तो वर्ड्स में सबसे कम, सबसे कम किसका है डिफरेंस, इसका है, तो रिसेंट हो जाएगा वन नंबर पे। उसके बाद मैं आ जाऊंगी बारह है, सात है, छह है और फेयरली है। उसके बाद आ जाएगा माइनिंग, फिर आ जाएगा सीरियल, फिर आ जाएगा फेयरली, नहीं आठ आएगा ना, इसके बाद आएगा तीन ऑनेस्ट, फिर आएगा सीरियल चार, फिर आएगा फेयरली पांच। आ जाएगा देखो, ठीक है। डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाया ना, अच्छा डिसेंडिंग में लगाया था, ठीक है ठीक है, डिसेंडिंग में लगाया ना, तो हम डिसेंडिंग में लगा देते हैं इसको। डिफरेंस को डिसेंडिंग में लगाया था ना उसने। हमने लॉजिक क्या क्रैक किया था, वर्ड का फर्स्ट और लास्ट लेटर की प्लेस वैल्यू का डिफरेंस किया था और जो डिफरेंस आया था उसके अकॉर्डिंग सबको डिसेंडिंग में लगाया था। तो अगर मुझे डिसेंडिंग में लगाना है तो सबसे पहले मेरे पास आ जाएगा फेयरली, फिर आ जाएगा सीरियल, फिर आ जाएगा, नहीं ऑनेस्ट आएगा ना, फिर आएगा सीरियल, फिर आएगा सीरियल, फिर आएगा माइनिंग और फिर आएगा रिसेंट। बन गया सबका? डिसेंडिंग में लगाया तो आ गया फाइव फोर थ्री टू वन। अब नंबर्स को देखूंगी, नंबर्स को उसने लगाया था असेंडिंग ऑर्डर में, एक बार देख लेते हैं। असेंडिंग में लगाया था ना सेवन टू नाइन, हाँ असेंडिंग में लगाया था। तो उसने नंबर्स को क्या किया, ऐड कर दिया अप टू वन डिजिट और सबको लगा दिया असेंडिंग ऑर्डर में। असेंडिंग में लगाया है तो हमने क्या किया, नाइन नाइन आया, एट आया, थ्री आया, एक बार सर्कल कर देती हूँ ताकि कंफ्यूजन क्रिएट ना हो, और टू आया। तो सबसे पहले लग जाएगा ये, फिर लग जाएगा ये, फिर आ जाएगा थ्री, फिर आ जाएगा फोर, फिर आ जाएगा फाइव। बता दो एक बार सभी बच्चे, बता दो एक बार क्या सही बना है क्या, मैंने कहीं पे मिस्टेक तो नहीं कर दी? Ma'am fairly honest serial mining recent, हाँ जी। अगर आपको लगता है मैंने कहीं पे कोई मिस्टेक कर दिया तो बता दो यार, क्योंकि करते करते हमसे भी हो जाता है। बाकी अभी तक मैंने सब कुछ सही किया है। नंबरिंग सबने दे दी है क्या? चलो अब स्टार्ट करेंगे स्टेप वन से। स्टेप वन से स्टार्ट करें।
स्टेप वन में सबसे पहले हम लोग लेके आएंगे किसको, फेयरली को और सिक्स टू एट थ्री को, फेयरली और सिक्स टू एट थ्री को। उसके बाद बाकी का क्वेश्चन एज इट इज डाल दो, टू वन सिक्स नाइन, और जो चेंज किया उसको अंडरलाइन कर दो, ठीक है। इससे क्या होता है कि हमें पता चल जाता है ये हमने फिक्स करना है। रिसेंट, अच्छा आप चाहो तो इसको पूरा पूरा मत लिखना, आप इसकी शॉर्ट फॉर्म भी डाल सकते हो, जैसे मैं आपको करके बता देती हूँ। आप डाल दो फेयर, रिसेंट को आर ई सी डाल दो। उसके बाद हमारे पास है four eight six eight, three two one six, honest को एच ओ एन लिख दो। उसके बाद सीरियल है, सीरियल लिख दिया, सिक्स टू एट थ्री चला गया और फेयरली चला गया, बाकी को एज इट इज डाल दो, माइनिंग फाइव फोर सिक्स फाइव। सबको समझ में आ गया? ठीक है, अब हमने इसको फिक्स कर दिया। अब स्टेप आएंगे टू में, जो हमने चेंज करना है उसको या तो आप इस तरीके से क्रॉस कर देना या फिर उसके ऊपर आप एक टिक लगा देना, ताकि कोई भी कंफ्यूजन हमें ना रहे। उसके बाद देखो इस स्टेप में जाना है तो जो फिक्स है उसको फिक्स कर देंगे। नंबर दो हमने दिया था किसको, ऑनेस्ट को, और किसको दिया था, फाइव फोर सिक्स फाइव को। तो ऑनेस्ट आ जाएगा और फाइव फोर सिक्स फाइव आ जाएगा, हमने फिक्स कर दिया। इसको मैंने हटा दिया तो इसको टिक कर दो, इसको मुझे बाकी के सेंटेंस में नहीं लिखना। रिसेंट फोर एट सिक्स एट हो गया। आगे आए स्टेप थ्री में। अभी तक किसी बच्चे को कोई डाउट है क्या? डाउट है तो देखो बताओ यार मेरे को, किसी को भी कोई डाउट हो तो बता दो। जो फिक्स किया है उसको फिक्स ही रखेंगे। नंबर उसके बाद हमने तीसरा दिया है सीरियल को और थ्री टू वन सिक्स को, तो सीरियल और थ्री टू वन सिक्स आ गया, और यहां से सीरियल और थ्री टू वन सिक्स आप हटा दो, बाकी का एज इट इज लिख दो। माइनिंग। स्टेप फोर में आ जाएंगे। अब वो फोर पे किसको लेके आएगा, माइनिंग को और फोर एट सिक्स एट को। बचा कौन? अच्छा रिसेंट नहीं आया ना, माइनिंग आया। टू वन सिक्स नाइन और रिसेंट। स्टेप फाइव बना देंगे।
अच्छा एक चीज और ध्यान रखो, अगर इस स्टेप में हमारे पास रिसेंट आ जाता पहले और 2169 आ जाता बाद में, ऑटोमेटिकली तो हम लोग यहीं पे एंड कर देते। फिर हमें नेक्स्ट स्टेप में क्योंकि वही चीज लिखनी थी तो वो चीज दोबारा लिखने की जरूरत नहीं होती। अगर रिसेंट पहले आ जाता और 2169 इसमें बाद में आ जाता तो ऑटोमेटिकली आता, तो स्टेप 4 पे हमारा एंड हो जाता। मैम जो आपने डाला है वो भी लिख सकते हैं ना, 54 क्या डाला है, माइनिंग 4868, 54 कौन सा कह रहे हो आप, मेरे को एक बार बताओगे क्या प्लीज? क्या सभी को समझ में आ गया? क्या सभी को क्लियर है मशीन इनपुट आउटपुट? जल्दी से बताएंगे क्वेश्चन कैसा लगा, कॉन्सेप्ट समझ में आया या नहीं आया? आप लोग अपनी पेड क्लासेस में जाते हो, बाकी क्लासेस में जाते हो, क्या आपको इस तरीके से वहां पे समझ आता है या नहीं आता? मतलब मैं तो आपको हमेशा ये कोशिश करती हूँ कि बिल्कुल जीरो से समझाऊं, सारे कॉन्सेप्ट्स पहले आपको बता दिए कि मशीन इनपुट आउटपुट में, कोडिंग डिकोडिंग में ये जो मैंने ये चीज बताई है ना, ये आप एक इंपॉर्टेंट नोट्स जहां पे आप बनाते हो वहां पे ये सब चीजें लिख लेना। एक और ऐड कर लेना, अल्फाबेटिकल ऑर्डर, अल्फाबेटिकल ऑर्डर, ये चीजें आप ऐड कर लेना, ये लिख दो। कोडिंग डिकोडिंग में भी यही लगेगा यहां तक, और मशीन इनपुट आउटपुट में भी यही लगेगा, इसके बाहर कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं जाएगा। सबको समझ में आया? बेस्ट है। क्या आपको आज से पहले इतना अच्छा से समझ में आया? आज से पहले I guarantee you इतना पेशेंटली, इतना अच्छे से किसी ने नहीं समझाया होगा। और जब मैं अगला इनपुट आउटपुट का क्वेश्चन लेके आऊंगी नेक्स्ट कमिंग डेज में, तो I want जितने अभी बच्चे बैठे हैं सभी का सही हो, सभी एक ना एक तो कोड क्रैक करेंगे ही करेंगे। करोगे ना सब लोग? मैम आपका एक्सप्लेनेशन उससे भी बढ़िया था, मैम आप बेस्ट हैं। ठीक है, क्वेश्चन लेवल इज, तो क्वेश्चन लेवल तो मैं ठोक के कहती हूँ यार, पेड कंटेंट से बेटर कंटेंट है मेरे पास यहाँ पे। आज तक मैंने कोई पेड कंटेंट लॉन्च, पेड कोर्स कोई भी मैंने लॉन्च नहीं किया है, कभी भी नहीं किया। लेकिन मेरी हमेशा से ये इच्छा रही है कि मैं आपको वो कंटेंट दूं जो पक्का पक्का एग्जामिनेशन में आता है, क्योंकि जो खुद एक आ, मतलब स्टूडेंट रह चुका होता है ना इस फील्ड में, उसको पता होता है कि लूप होल्स कहाँ पे हैं प्रिपरेशन के अंदर। तो वही लूप होल्स को मैं कवर अप, कवर अप करने की कोशिश बहुत ज़्यादा करती हूँ कि यार आपको कहीं पर दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अगर मेरे को सिलेक्शन लेने में एक साल लगा तो आपको एक साल नहीं लगना चाहिए, ठीक है? आपके सारे एग्जामिनेशंस क्लियर होने चाहिए। अच्छा बताओ, कॉन्फिडेंस बूस्ट अप हुआ या नहीं हुआ? एक लेवल ऊपर हुआ या नहीं हुआ कॉन्फिडेंस? जल्दी से बताएंगे। अगर क्वेश्चन अच्छा लगा है तो फटाफट से रेड हार्ट्स बनाएंगे और सेशन को लाइक करेंगे। What is the sum of the numbers which are right to the serial और right of the serial in step 3? Serial के बाद वाले नंबर को स्टेप 3 में देखना है, तो हमें इन दोनों को ऐड करना है। यही पूछा है, सम ऑफ नंबर्स पूछा है, तो 8 और 9 7 3, ये हो जाएगा 0 और 7037, यही आएगा क्या? अच्छा, नो सच नंबर्स। 7037 बन रहा है मेरा, तो आपका क्या बन रहा है? बन रहा है क्या कुछ? जल्दी बताओ।
राइट ऑफ सीरियल। अच्छा सी, अच्छा ये भी तो ऐड होगा ना, थ्री टू वन सिक्स और ऐड कर दो ना, थ्री टू वन सिक्स और ऐड किया तो ये बन जाएगा one zero two five three, option number B. Which of the following step elements mining two one six nine, ये इकट्ठे आ रहे हैं, mining two one six nine four eight six eight, mining two one six nine, mining two one six nine, ऐसे है ना, ऐसा तो कोई कॉन्सेप्ट नहीं आ रहा ना, कोई भी स्टेप नहीं आ रहा। Mining two one six nine four eight six eight, mining four eight six eight आ रहा है और टू वन सिक्स नाइन इसमें आ रहा है, लेकिन इसका उल्टा पुल्टा नहीं आ रहा, तो ऐसा यहाँ पे कोई भी स्टेप मुझे नहीं दिख रहा। ऑप्शन नंबर ई आपका आंसर हो जाएगा। माइनिंग कहाँ पे है? स्टेप फोर में, देखो mining one two three four, fourth from the right end है और one two three four five six seven from the left end है, तो fourth from the right end, option number A. Which of the following element is second to the left of fourth element from the uh, right end in step two? Left आ गया, right आ गया, आप करोगे ऐड, नहीं नहीं हाँ ऐड करोगे और सेकंड और लेफ्ट, सेकंड और फोर्थ को ऐड किया तो मेरे पास आ गया sixth from the right end. देखो स्टेप टू में, sixth from the right end step two में, sixth from the right end, तो one two three four five six, two one six nine आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी। क्या सभी को चारों के चारों क्वेश्चन समझ में आ गए? कोडिंग डिकोडिंग में डिटेल्स एक बार करवाइएगा, like input output. Coding decoding के मैंने अभी तक जो भी सेशंस लिए हैं उनको भी आप देख लो, प्लस आगे आने वाले सेशंस में मैं कोडिंग डिकोडिंग लेके आऊंगी, लेकिन ये जो मैंने आपको चीज बताई है ये बेसिक चीज है और इसी के ऊपर ही कोडिंग डिकोडिंग और इनपुट आउटपुट जाएगा। तो ये आप अपने इंपॉर्टेंट नोट्स में लिख लो ताकि नेक्स्ट क्लास में जब मैं कोडिंग डिकोडिंग या फिर इनपुट आउटपुट कराऊं तो आपको पता हो कि मुझे ये वाले कॉन्सेप्ट लगाने हैं। हो गया सबका? नेक्स्ट क्वेश्चन करें। ये क्या था भैया? अच्छा जी, ये तो आंसर दिया हुआ है ना, ठीक है चलो जी करो। लास्ट हमारी पजल है, एक स्टेयर केस बेस्ड पजल है। हिंदी वाले फटाफट से स्क्रीनशॉट लेंगे और इंग्लिश वाले टाइम दूंगी करना फिर, ठीक है? जल्दी से पढ़ लो फिर मैं टाइम देती हूँ क्वेश्चन सॉल्व करने का। लो जी, सॉरी, फर्स्ट हाफ हमेशा होता है ए से लेके एम तक और सेकंड हाफ होता है एन से लेके जेड तक, ठीक है। वन टू थर्टीन होता है फर्स्ट हाफ, फोर्टीन टू ट्वेंटी सिक्स होता है सेकंड हाफ।
बहुत अच्छे लेवल की पजल है, सॉल्व करके देखो मजा आएगा। चलो जी करते हैं, अब ज्यादा टाइम नहीं लेंगे आपका। बोलता है टेन पर्सन हमारे पास हैं जो कि टू स्टेयरकेस में स्टैंड करते हैं, स्टेयरकेस वन और टू। ये सिमिलर है उसके जो हमारे पास फ्लैट एंड फ्लोर बेस्ड होती है। फ्लैट एंड फ्लोर बेस्ड जो पजल हमारे पास होती है उसी का ही एक दूसरा रूप है, इसको नाम दे दिया स्टेयरकेस। ठीक है, वन है वेस्ट में और टू है ईस्ट में। ऐसे फाइव स्टेप्स हैं, यानी कि पांच फ्लोर हैं और दो फ्लैट हैं, उस तरीके से आप इसको लो। हर एक पर्सन को एक अलग नंबर पसंद है और आगे उसके बारे में इंफॉर्मेशन है। अगर पर्सन का name first half of the alphabetical series में आता है, यानी कि ए से लेके एम तक अगर है, तो वो आएंगे किसमें, ऑड स्टेयरकेस पे। ऑड हो गए हमारे पास वन टू फाइव में वन थ्री फाइव, क्योंकि हमारे पास पांच फ्लोर ही हैं। और आपके पास सेकेंड हाफ में आते हैं एन से लेके जेड तक, तो ये आ जाएंगे इवन में। इवन में आएंगे तो यानी कि दो नंबर फ्लोर और चार नंबर फ्लोर पे आएंगे। इसको फ्लैट और फ्लोर की तरह ही आप लेंगे, ठीक है। ओके, सबसे पहले बना लेते हैं अपना डायग्राम। वन टू वन टू, दो पॉसिबिलिटी में हम लोग काम करेंगे। यहां पे सबसे पहले देखो ए से लेके एम तक आ जाएंगे ऑड नंबर फ्लोर पे, और क्यू से लेके एक्स तक आएंगे इवन पे। आपको ये चीजें ध्यान रखनी है। जो ऑड पे आएंगे यानी कि जो वन थ्री और फाइव पे आएंगे उसको आप लिख के रख लो ए सी एफ एम और एच और जे, ये आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद क्यू टी वी एक्स आ जाएंगे इवन पे, क्यू टी वी एक्स हो गए दस। ओके, सबको क्लियर है इतना? बोलता है V is standing on staircase one immediately above the one who likes 27, और दोनों ही सेम स्टेयरकेस पे खड़े हैं। यहाँ पे जिसको भी फ्लैट और फ्लोर बेस्ड में सेम फ्लैट और डिफरेंट फ्लैट में प्रॉब्लम आती है उसके लिए ये क्वेश्चन है। यहाँ पे देखना वो सेम फ्लैट जैसा नाम भी देगा, सेम स्टेयरकेस जैसा नाम भी देगा और कुछ भी नहीं देगा, तो हम लोग दोनों केसेस को किस तरीके से लेंगे, ठीक है। यहाँ पे बोलता है दोनों सेम स्टेयरकेस में, मतलब सेम फ्लैट में है, और वी जो है एकदम 27 वाले के ऊपर है। वी हमें रखना है इवन पे, तो या तो वी आ सकता है दो पे, फ्लैट वन में है, या वी आ सकता है चार पे। एकदम ऊपर किसके है ये, and immediately above the one who likes 27, 27 वाले के एकदम ऊपर है सेम स्टेयरकेस में, ठीक है, समझ में आ गया। X stands adjacent to the step of who likes 27, 27 वाले के एडजेसेंट फ्लोर में होगा, यानी कि ऊपर वाले फ्लोर में या फिर नीचे वाले फ्लोर में, लेकिन एक डिफरेंट फ्लोर में। स्टेयरकेस को आप लोगे फ्लोर की तरह, ठीक है, एक डिफरेंट, uh, मतलब एडजेसेंट स्टेप को लोगे, स्टेप को लोगे आप फ्लोर की तरह और स्टेयरकेस वन टू को लोगे आप फ्लैट की तरह। तो यहाँ पे वो डिफरेंट फ्लैट में है लेकिन एडजेसेंट फ्लोर में है, एडजेसेंट फ्लोर में है, डिफरेंट फ्लैट में है, ठीक है। तो एडजेसेंट फ्लोर में है, एडजेसेंट फ्लोर में अगर मुझे लेना है तो एक्स यहाँ पे आ जाएगा, एक्स मुझे इवन पे लेना है, यहाँ पे भी एक्स ऊपर या नीचे इवन पे जा सकता है, तो एक्स यहाँ पे भी आ सकता है, एक्स यहाँ पे भी आ सकता है, मुझे नहीं पता कहाँ पे आएगा। दो पॉसिबिलिटी बनेगी। C stands two step above the one who likes 13, who sits to the northeast of F. 13 जो है वो F के नॉर्थ ईस्ट में है, यानी कि ये हो जाएगा फ्लैट वन, ये हो जाएगा फ्लैट टू। तो फ्लैट वन में मेरे पास कौन आएगा? F आएगा। और F किस पे आएगा? ऑड पे आएगा, यानी कि F वन पे भी आ सकता है, थ्री पे भी आ सकता है, फाइव पे भी आ सकता है। स्टेप वन में, स्टेप वन में किस में आएगा? वन पे, थ्री पे या फाइव पे, और थर्टीन वाला आ जाएगा स्टेप टू के अंदर। सबको समझ में आ गई? बोलता है C stands two step above the one who likes thirteen. अब C जो है वो सेम फ्लैट में भी हो सकता है, डिफरेंट फ्लैट में भी हो सकता है, क्योंकि इसने यहाँ पे कुछ भी मेंशन नहीं किया। सभी बच्चों को इसमें प्रॉब्लम आती है ना कि मैम सेम और डिफरेंट फ्लैट हम लोग कैसे देखते हैं, तो ऐसे ही देखते हैं, जहां पे उसने मेंशन किया वहां पे हमने डिफरेंट फ्लैट लिया, यहाँ पे उसने कुछ भी मेंशन नहीं किया तो सेम फ्लैट भी हो सकता है, डिफरेंट फ्लैट भी हो सकता है। थर्टीन से दो ऊपर होगा सी, और सी ऐसे कहीं पे भी आ सकता है, ठीक है, या तो यहाँ पे या तो यहाँ पे, मुझे नहीं पता। आगे देखेंगे, both C and X don't stand in the same flat. C और एक्स सेम फ्लैट में नहीं है। अगर एक्स हमारे पास फ्लैट टू में है तो सी फ्लैट टू में नहीं आएगा, यानी कि ये दोनों किस में हो जाएंगे? सी फ्लैट टू में नहीं आएगा। अच्छा ये फ्लैट टू में था, इसको इधर कर देते हैं, ये फ्लैट वन था, ये फ्लैट टू था, सी फ्लैट टू में नहीं है क्योंकि एक्स था ना यहाँ पे, तो ये दोनों डिफरेंट फ्लैट में आ जाएंगे क्योंकि थर्टीन को अभी अभी हमने फ्लैट टू में डाला था और सी को अभी अभी हमने फ्लैट वन में डाला। सी आ जाएगा ऑड पे, तो वन थ्री फाइव किसी पे भी आ सकता है, लेकिन क्योंकि थर्टीन से ऊपर होगा तो वन पे तो नहीं आ सकता। अगर मैं थ्री सी को यहाँ डालूं तो थर्टीन यहाँ आ जाएगा, सी को यहाँ डालूं तो एक छोड़ के थर्टीन यहाँ पे आ जाएगा। या तो सी थ्री पे जाएगा या तो सी फाइव पे जाएगा। सी किस पे जाएगा? या तो थ्री पे या तो फाइव पे। वन पे इसलिए नहीं आ सकता क्योंकि मुझे सी से नीचे थर्टीन चाहिए। समझ में आ गई सबको? आगे देखेंगे। The one who likes forty stands immediate north west of thirteen. जो फोर्टी वाला है इमीडिएट नॉर्थ वेस्ट है थर्टीन के। इमीडिएट नॉर्थ वेस्ट क्या होता है? यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट, फोर्टी वाला इमीडिएट नॉर्थ वेस्ट है थर्टीन के, यानी कि फ्लैट वन ये फ्लैट टू, दोनों एडजेसेंट खड़े होंगे। एडजेसेंट अगर खड़े होंगे तो फोर्टी को आप सी के नीचे डाल दो, फोर्टी को आप सी के नीचे डाल देंगे। इन दोनों को कंबाइन कर दो यार, उसने एकदम एडजेसेंट बोला तो मतलब एकदम चिपता हुआ फ्लोर।
हो गया, इसको कैंसिल कर दो। आगे देखो, the sum of numbers liked by V and M is 55। V और M का सम क्या है? 55। अगर मैं इसमें से 55 लगाना चाहूं तो 40 प्लस मुझे चाहिए 15, तो 40 आ जाएगा, 15 आ जाएगा, 55, एक पेयर बन गया। 34 और 55 के लिए मुझे चाहिए कितना? 21 नहीं है। 32 और 55 के लिए चाहिए 32 और 23 भी नहीं है। 27 और 55 के लिए मुझे कितना चाहिए? मुझे पेयरिंग बनानी है एडिशन की। 27 को 55 बनाने के लिए मुझे और कितना चाहिए? 55, 18 चाहिए, 18 नहीं है। 25 को 55 बनाने के लिए 30 चाहिए, 30 नहीं है। तो यहाँ पे और कोई भी पेयर नहीं बन रहा, सिर्फ एक ही पेयर बन रहा है जिसमें 40 और 15 आ रहे हैं। दैट मीन्स हमारे पास V और M, V और M क्या हो सकते हैं? या तो 40 या फिर 15। मुझे नहीं पता कौन सा किसमें आएगा, कौन सा 40 है कौन सा 15 है मुझे नहीं पता। M stands two step below A, A से दो स्टेप नीचे है, यानी कि A से दूसरे स्थान पे आ जाएगा M। ये सेम भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी हो सकते हैं फ्लैट, क्योंकि इसने कुछ भी मेंशन नहीं किया। Who doesn't like a prime number, A को प्राइम नंबर नहीं पसंद। क्या मुझे A और M का बता दो, सबको समझ में आ रहा है? लास्ट सेंटेंस इज इनकम्प्लीट। अच्छा इनकम्प्लीट है क्या? आ, इनकम्प्लीट है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम देखते हैं एक बार, इतना तो करो। मैं देखती हूँ क्वेश्चन ना, जहां से मैंने क्वेश्चन कंटेंट बनाया उसका क्वेश्चन मैं देखती हूँ कि लास्ट स्टेप में क्या लिखा हुआ था, एक बार इतना कर लो। ए को प्राइम नंबर नहीं पसंद, अगर ए को प्राइम नहीं पसंद तो ए को 13 नहीं पसंद होगा, 19 नहीं पसंद होगा, और कोई प्राइम नहीं है, और कोई तो प्राइम नहीं है, तो ए को ना तो 13 पसंद है ना तो 19 पसंद है। ये सेम और डिफरेंट आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखो, the one who likes 19 stands immediate north east of A. A के इमीडिएट नॉर्थ ईस्ट में है, ए के इमीडिएट, ए के इमीडिएट नॉर्थ ईस्ट में कौन है? 19 वाला। ये दोनों एडजेसेंट फ्लोर पे हैं, यानी कि ए आ जाएगा फ्लैट 1 में और हमारे पास 19 आ जाएगा फ्लैट 2 में। ए आ जाएगा 1 में, 19 आ जाएगा 2 पे। सबको समझ में आ गई? अब ए जो है वो 1 में भी आ सकता है, हाँ 5 में भी आ सकता है, 3 में भी आ सकता है। 5 और 3 में कैसे आ सकता है? क्योंकि इसके नीचे हमें चाहिए एक छोड़ के m, इस तरीके से चाहिए ना। ऊपर तो मुझे 19 चाहिए, एक छोड़ के मुझे नीचे m भी चाहिए, तो ए 1 पे तो नहीं आ सकता। ए को अगर मैं 5 पे डालूंगी तो ऊपर 19 नहीं आ सकता, दैट मीन्स ए आ जाएगा 3 पे, 19 आ जाएगा यहाँ पे। क्या सबको इतना समझ में आ गया? और एक छोड़ के मुझे m चाहिए तो m इन दोनों में से कहाँ पे आएगा मुझे नहीं पता, m इन दोनों में से कहाँ पे आएगा मुझे नहीं पता। A का मैंने कर दिया कि A आ गया 3 पे, A आ गया 3 पे। अब C भी आ जाना चाहिए था किस पे? फ्लैट 1 पे। A आ गया 3 पे और यहाँ पे 19 आ गया इधर। ठीक है, X को मैं एक बार यहाँ से इरेज कर रही हूँ, X को हम साइड में लिख देते हैं, X को हम लिख देते हैं फ्लैट 2 में फ्लैट टू में फ्लोर हमारे पास या तो फोर है या तो टू है। ठीक है, सबको समझ में आ गई? इतना क्लियर है सबको? आगे देखो, सी आना चाहिए था थ्री या फाइव में और सी हमारे पास था फ्लैट वन में। सी हमारे पास था फ्लैट वन में, तो मैंने लगा दिया थ्री या फाइव पे, थ्री पे ए आ गया तो फाइव पे ये आ गया। अब एफ मुझे चाहिए वन, थ्री या फाइव पे, फ्लैट वन पे, एफ आ जाएगा यहाँ पे। सबको समझ में आ गया? ऑड में आ गया। अब देखेंगे आगे, एफ से इमीडिएट ऊपर थर्टीन है, एफ से इमीडिएट ऊपर थर्टीन है, एफ से, एफ से इमीडिएट ऊपर थर्टीन है, थर्टीन से इमीडिएट ऊपर, थर्टीन से इमीडिएट ऊपर कौन है? फोर्टी है, यही बोला गया था ना? नहीं, एफ से ऊपर थर्टीन है ये बोला गया था, इमीडिएट ऊपर है या नहीं है मुझे नहीं पता था। इसको इरेज कर देते हैं, आगे वाला क्वेश्चन पढ़ते हैं एक बार। एच को चार नंबर पसंद है और स्टैंड करता है three steps above T, who likes a number which is ten more than the number liked by M. देखो एच जो है उसको चार नंबर पसंद है, जो हो गया उसको मैं कैंसिल कर देती हूँ एक बार, ठीक है। एच को पसंद है चार नंबर और वो तीन स्टेप ऊपर किससे खड़ा है? एम से, तो एक दो तीन, तीसरे स्थान पे आ गया एच। सेम या डिफरेंट मुझे नहीं पता। और एम को एक ऐसा नंबर पसंद है जो दस ज्यादा है किससे? एच, टी को एक ऐसा नंबर पसंद है जो दस ज्यादा है एम से, तो टेन का डिफरेंस यहाँ पे एक ही नंबर पे आ रहा है, फिफ्टीन पे और ट्वेंटी फाइव पे, और कोई भी नंबर नहीं है, नहीं है ना? तो that means T का नंबर बन जाएगा ट्वेंटी फाइव और एम का बन जाएगा fifteen. H stands above T, T का बन जाएगा ट्वेंटी फाइव, एम का बन जाएगा फिफ्टीन, और अगर एम का फिफ्टीन बना वी का बन जाएगा फोर्टी, वी का बन गया फोर्टी, एम का बन गया फिफ्टीन, टी का बन गया ट्वेंटी फाइव। फोर्टी को यहां से कनेक्ट करो, फोर्टी को यहां से कनेक्ट करो, फोर्टी के एकदम ऊपर आना चाहिए था सी, फोर्टी के एकदम ऊपर कौन आना चाहिए था? सी। यहाँ पे एकदम ऊपर सी नहीं आ रहा, इधर से आएगा, एकदम ऊपर आएगा सी। इसको कैंसिल कर दो क्योंकि 40 के एकदम ऊपर सी नहीं आ रहा, ये पॉसिबिलिटी कैंसिल कर दो। इधर से आया 40 के एकदम ऊपर सी आ गया, ठीक है। उसके बाद हमारे पास, उसके बाद हमारे पास क्या आया देखो, से ऊपर आना चाहिए था 13 और एफ आएगा हमारे पास इधर, ठीक है, ये भी हो गया। ए से ऊपर आना था 19, 19 भी आ गया। ए से एक छोड़ के, ए से दूसरे स्थान पे नीचे आना चाहिए था एम, तो एक छोड़ के एम यहाँ पे आ जाएगा क्योंकि एम इधर नहीं आ सकता। एम का नंबर हमने लगाया है 15, एम का नंबर हमने लगा दिया 15, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखो एच को पसंद है 4 नंबर और वो तीसरे स्थान पे ऊपर है टी से, यही है। आगे वाला लास्ट भी पढ़ लेते हैं। Q stands north east of, north east of the one who likes 34। 34 वाले के नॉर्थ ईस्ट में कौन है? 34 वाले के नॉर्थ ईस्ट में है क्यू। दैट मीन्स 31 वाला आ जाएगा फ्लैट 1 में और क्यू आ जाएगा फ्लैट 2 में। हाँ बाबू मैं थोड़ा सा पढ़ा लूँ, ठीक है? बहुत सारे बच्चे बैठे हैं ना क्लास में, अभी सॉन्ग चलाएंगे अपन, पजल करवा। हाँ बाबू, अच्छा सबको हेलो कर दो, सबको हेलो कर दो। हेलो, कैसे हो सब? सभी बड़े भाई बहनों को रक्षा बंधन की बहुत सारी विशेस। बोलो, ऐसे वाला हेलो कर दो सबको, ऐसे वाला हेलो कर दो, हेलो कर दो, हेलो नहीं करना था, अभी सॉन्ग बाद में चलाएंगे। अच्छा बाय कर दो, बाय। ये क्वेश्चन कंप्लीट करा लो फिर, ठीक है यार, सॉरी सॉरी यार सॉरी। देखो अब हम लोग कहाँ से कंप्लीट कर सकते हैं, एच हमारे पास आना चाहिए था ऑड नंबर पे, ऑड नंबर पे आएगा और टी हमारे पास आएगा इवन पे, ये आएगा ऑड पे, ये आएगा इवन पे। अगर मैं टी को यहां रखूं तो एक दो ऊपर एच आ जाएगा, ठीक है, टी को यहां रखूंगी तो एक दो ऊपर एच आ जाएगा। एच तो हमारा यहीं पे बन रहा है और कहीं पे बन नहीं सकता। टी हमारा यहाँ पे भी आ सकता है और टी हमारा फ्लैट वन में भी आ सकता है, टू में भी आ सकता है, मुझे नहीं पता। समझ में आ गया? इसको कैंसिल कर दो। टी को पसंद है पच्चीस तो टी का पच्चीस बाद में लिख लेंगे। ए और एम वाली हमारे पास एक डायरेक्शन थी, ए का एक छोड़ के एम, ये भी हो गया। एफ के ऊपर थर्टीन होना चाहिए था, एफ के ऊपर यहाँ पे थर्टीन या यहाँ पे थर्टीन, ये हमें देखना है कि थर्टीन कहाँ पे आएगा। उसके बाद बोला था थर्टीन, ये थर्टीन तो नहीं था ना, थर्टी फोर के इमीडिएट, थर्टी फोर के Q stands north east of who likes thirty four, thirty four आएगा फर्स्ट में और क्यू आएगा ऊपर। अगर मैं थर्टी फोर डाल दूं यहाँ पे तो क्यू आ जाएगा यहाँ पे, है ना, क्यू ऊपर आएगा। कहाँ से मैं मिस कर रही हूँ, मेरे पास अभी एक्स भी बच रहा है, एक्स या तो इधर आएगा या तो इधर आएगा, और यहाँ पे मेरे पास बच रहा है क्यू, और कौन बच रहा है, एक्स टी और क्यू बचेगा ना, क्यू भी आना चाहिए इवन पे, तो क्यू आ जाएगा या तो यहाँ पे या तो यहाँ पे। उसके अलावा ऑड में मैंने कंप्लीट किया A C F M H, J बचा तो जे मैंने यहाँ पे डाल दिया। जे से रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन थी मेरे पास? जे से रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन थी? देखते हैं एक मिनट, कहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। ए को थर्टीन नहीं पसंद, ए को नाइनटीन नहीं पसंद, ए को थर्टीन नाइनटीन तो नहीं पसंद, ये तो हो गया। ए से नीचे एम सेम डिफरेंट पे भी हो गया। एक्स आ जाएगा फ्लैट टू में, टू या फोर में, ये भी हो गया। थर्टी फोर के नॉर्थ ईस्ट में है क्यू। एफ के बारे में कोई इंफॉर्मेशन थी? डिजिट के बारे में क्यू और सी। अच्छा ये क्वेश्चन मैं एक मिनट देख लूँ, कंप्लीट क्वेश्चन, एक मिनट जरा रुको, मैं अपना कंटेंट देख लूँ क्यू और सी वाला, जहां से मैंने फाइल बनाई थी।
ठीक है, इसको कंप्लीट कर लो। नीदर क्यू और सी लाइक्स नाइन, इसको कंप्लीट कर लो, नीदर क्यू और सी लाइक्स नाइन। अच्छा कहाँ से कनेक्ट हो रहा है? टी और एक्स से। सी और थर्टीन के बीच में एक स्टेयर केस है, ये मैंने सही लिखा था क्या? सी और थर्टीन के बीच में एक स्टेयर केस है, देख लेती हूँ। सी और थर्टीन के बीच में, ठीक है, सी और थर्टीन के बीच में एक स्टेयर केस है, तो थर्टीन यहाँ पे आ जाएगा। और किसको कनेक्ट कर सकते हैं? थर्टीन के नॉर्थ ईस्ट में बन गया एफ, नॉर्थ ईस्ट में थर्टीन बन गया, ये भी हो गया। टी है ट्वेंटी फाइव पे, टी ट्वेंटी फाइव पे है, टी ट्वेंटी फाइव पे है, टी यहाँ पे भी आ सकता है, टी यहाँ पे भी आ सकता है। जे हमने लिख लिया। कौन सा बच रहा है और? क्यू और थर्टी फोर बच रहा है ना, थर्टी फोर और क्यू। क्यू को नाइन नहीं पसंद ना, क्यू को नाइन नहीं पसंद, क्यू को नाइन नहीं पसंद। हमारे पास नंबर कौन कौन से रह गए हैं, एक बार नंबर भी मैं चेक कर लूँ। नंबर चेक कर लेते हैं। फोर नाइन थर्टीन फिफ्टीन, फोर आ गया है, नाइन नहीं आया, थर्टीन आ गया है, फिफ्टीन भी आ गया है। और कौन सा नंबर था? Twenty seven thirty two, twenty seven आ गया है, थर्टी टू नहीं आया, और थर्टी फोर और फोर्टी, थर्टी फोर भी नहीं आया। तो ये हमारे पास अभी बच रहे हैं नंबर्स, और लेटर्स में क्यू टी और एक्स बच रहा है। एक मेरे पास नाइन आ रहा है, इसको भी कनेक्ट करके देखते हैं। टी ट्वेंटी फाइव आ रहा है, थर्टी फोर और क्यू आ रहा है, है ना, और एक सी का आ रहा है। सी का मेरे पास कोई लेटर नहीं था, एक बार थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। ट्वेंटी सेवन हमने डाल दिया, सी का थर्टीन भी डाल दिया, फोर्टी भी डाल दिया हमने, और वी और एम फिफ्टी फाइव भी डाल दिया। वी और एम ट्वेंटी फाइव और fifty five. M stands two below A, ये भी हो गया। A doesn't like a prime number, A को प्राइम नंबर नहीं पसंद। नाइनटीन वाला इमीडिएट नॉर्थ ईस्ट में है ए के, ये भी डाल दिया। एच लाइक्स फोर और थ्री स्टेप्स अबव टी, ये भी डाल दिया मैंने। टी से थ्री स्टेप्स अबव है ना। एक चीज करते हैं, अगर मैं टी को यहाँ पे डाल दूं, टी का मेरे पास था पच्चीस, क्यू और सी को नाइन नहीं पसंद, तो नाइन या तो यहाँ पे आ सकता है या तो नाइन यहाँ पे आ सकता है, इन दो जगह पे आ सकता है। अगर सी को नाइन नहीं पसंद तो नाइन मैं यहाँ पे डालूंगी डेफिनेटली। सी को अगर नाइन नहीं पसंद तो नाइन यहाँ पे आएगा। एफ के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन थी क्या नंबर के बारे में? एफ के नंबर के बारे में इंफॉर्मेशन ये थी कि थर्टी फोर से नॉर्थ ईस्ट में आएगा क्यू, तो मेरे को थर्टी फोर तो यहीं डालना पड़ेगा। थर्टी फोर से नॉर्थ ईस्ट में आएगा क्यू। अब क्यू को नाइन नहीं पसंद तो क्यू यहाँ पे आ जाएगा, और मेरे पास बचा कौन, बचा कौन, एक्स, तो एक्स यहाँ पे आ जाएगा। सी का नंबर मेरे पास बचता है थर्टी टू। इस तरीके से आया। अगर मैं टी को दूसरे पोजीशन पे डालती, ये तो मेरा बन गया जब मैंने टी को इधर डाला, जब मैंने टी को इधर डाला तो ये तो ऑटोमेटिकली बन गया। अगर मैं टी को इधर डालती तो एक बार करके देख लेते हैं, कोई डाउट नहीं रहना चाहिए आपको। ये चीजें मैंने बाद में लिखी है ना, ठीक है। अब देखो टी को मैंने यहाँ डाल दिया पच्चीस पे, थर्टी फोर से ऊपर आना चाहिए था क्यू, तो क्यू तो यहाँ पे नहीं आया, क्यू ऊपर डाल देते हैं। थर्टी फोर से ऊपर आना चाहिए था क्यू। बचा मेरे पास कौन, एक्स बचा ना, तो एक्स इधर आना चाहिए और ऊपर आएगा थर्टी टू। एक्स और टी में कंफ्यूजन है, ये हमें क्लियर क्लियर करनी है। एक्स है फ्लैट टू में, ठीक है, एक्स फ्लैट टू में है ना, तो एक्स तो इधर ही आएगा, तो दैट मीन्स टी इधर ही आ जाएगा। बन गया सबका? एक्स फ्लैट टू में था ना, यहाँ से फ्लैट टू में डाल दिया और नाइन पे डाल दिया, सब सही बन गया। हमने काम किया है सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी में। मैम टी सेकंड स्टेप के, हाँ टी फिक्स हो जाएगा क्योंकि एक्स हमारे पास था फ्लैट टू में, ये वाली कंडीशन से। समझ में आ गया? क्यू के, क्यू है ऊपर, थर्टी फोर के ऊपर आ जाएगा क्यू, क्यू मैंने बना दिया। फर्स्ट में तो ए से ए से एम तक वर्ड आने थे ना, फर्स्ट में नहीं, उसने ये बोला था जो ए से एम तक है लेटर्स वो हमारे पास ऑड नंबर ऑफ फ्लोर पे आएंगे, यानी कि one number floor, three number floor और फाइव नंबर फ्लोर पे आएंगे हमारे पास ये वाले, और टू और फोर नंबर फ्लोर पे ये वाले आएंगे। यही आ रहे हैं, सबका सही बना है क्या? एक बार बता दो फटाफट से। C and X, C and X एक में नहीं होंगे, सी एंड एक्स एक में नहीं होंगे, सी एंड एक्स, हाँ तो एक्स फ्लैट टू में था ना, ये कंडीशन हम देखना भूल गए थे, इसको अगर हम देख लेते तो टी फिक्स हो जाता है यहाँ से। ये वाली कंडीशन से हमारा एक्स और टी का सॉर्ट हो जाता है और क्यू और सी का हमारा नाइन से सॉर्ट हुआ था इस कंडीशन से। क्या सभी को समझ में आ गया? एक बार बताओगे ये पजल कैसी लगी सबको? थोड़ी सी कंफ्यूजिंग थी, लेकिन काम इस पजल ने, खुशी वाली बात है कि एक पॉसिबिलिटी में हमारा करवा दिया, दूसरी पॉसिबिलिटी तो स्टार्टिंग में ही कैंसिल हो गई थी। एक पॉसिबिलिटी में काम हो गया, बस ध्यान ये रखना था कि सारी की सारी कंडीशंस एक्स वाली कंडीशन लेनी थी और क्यू और सी वाली लेनी थी, तो लास्ट वाला क्वेश्चन हमारा इन दो कंडीशन से कनेक्ट हो रहा था। एक्स फ्लोर फोर पे भी आ सकता है ना, फ्लोर फोर पे इसलिए नहीं आया, अगर मैं फ्लोर फोर पे एक्स को रखती तो नाइन और सी वाली कंडीशन, नाइन क्यू और सी वाली कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही थी। ठीक है, आप रख के देख लेना वैष्णवी, वो वाली कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही थी। ये पांच क्वेश्चंस हैं, पांचों के पांचों क्वेश्चंस के आंसर्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे, जिसका सही होगा उसका मैं पिन कर दूंगी। दोबारा बना लेना, ये वही जो स्टेयरकेस बेस्ड पजल है इसको दोबारा बना लेना, क्योंकि लास्ट में हम लोगों ने कहां से क्वेश्चन को एकदम कनेक्ट किया, एक्स फ्लैट टू से कनेक्ट किया, क्यू और सी लाइक्स नाइन से कनेक्ट किया। ठीक है, इन दो कंडीशन से हमारा लास्ट का सारा का सारा क्वेश्चन बन गया। एक बार दोबारा बना लेना। और ये क्वेश्चन भी शायद मेरे को लगता है किसी ने पूछा था, एक मुझे ना लड़की का नाम नहीं याद आ रहा, वो कल आई थी क्लास में, उन्होंने मुझे बोला था कि मैम टाइम वाली एक हमारी पजल है जो रॉकेट मैगजीन में सेट नंबर ट्वेंटी है, रॉकेट मैगजीन का सेट नंबर ट्वेंटी उन्होंने मुझे बोला था कि मैम समझ नहीं आ रहा। तो कल की क्लास में कल की क्लास में हम लोग करेंगे रॉकेट मैगजीन का सेट नंबर ट्वेंटी, जिसके अंदर टाइम स्लॉट वाली पजल है, टैबुलेशन टाइप है, टाइम स्लॉट वाली पजल है। और कल की क्लास हमारी जो रहेगी वो साढ़े बारह बजे रहेगी, ट्वेल्व थर्टी पी एम हमारी रहेगी कल की क्लास, ठीक है। अब से बारह बजे नहीं, बारह बजे सिर्फ दो दिन के लिए थी, कल से मेन मेन मल्टीवर्स होगा हमारा साढ़े बारह बजे। क्वेश्चन सब लोग देख लो और आंसर मुझे कर देना। प्रणाम भाभी जी, रक्षा बंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। प्रणाम भैया जी, भैया जी आपको रक्षा बंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। हम कामना करते हैं कि आपकी जिंदगी में बहुत ही जल्दी एक सुंदर कन्या जो कि शायद आ चुकी है, उनके उनके साथ आपकी बहुत ही जल्दी शादी हो जाए और आपका घर परिवार बस जाए और आप इतना सक्सेसफुल हो कि आप हर एक मेरे जन्मदिन पे बहुत अच्छे अच्छे गिफ्ट भेजें, ठीक है भैया जी। और रक्षा बंधन पे भी बहुत बड़े बड़े प्रेजेंट्स दें मुझे। <laughs> ये जो बातें कही गई थी लास्ट वाली, ये बिल्कुल मजाक के तौर पे लेना, ठीक है। ये जो लास्ट वाली सर सर ये जो लास्ट वाली बात थी ये मजाक के तौर पे लेना, ऐसा मेरा कहने का बिल्कुल मोटिव नहीं था, एक एंटरटेन करने के लिए बोला। लेकिन जो पहले वाली बात थी, जो सुंदर कन्या आपकी जिंदगी में आ चुकी है, उनके साथ आपकी जल्दी ही शादी हो जाए और हमें एक बहुत सुंदर सी भाभी भी मिल जाए, है ना। तो यही हम कामना करते हैं। ओके, तो ये रॉकेट मैगजीन है, इसको कंप्लीट कर लेना। हंड्रेड सेट्स हैं आपके पास यहाँ पे, मेंस लेवल के 500 प्लस क्वेश्चन है, 500 प्लस क्वेश्चन है पजल सीटिंग अरेंजमेंट के, मिसलेनियस के, क्रिटिकल reasoning के। इस सेक्शन के बाद रॉकेट मैगजीन से प्रैक्टिस कर लिया करो, लगानी शुरू कर दो। डेली के दो से तीन पजल, दो से तीन मिसलेनियस लगाओगे तो रॉकेट मैगजीन बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएगी। कोई भी डाउट हो किसी भी सेट में तो उस सेट का नंबर क्लास में आके बता दिया करो, अगले दिन वही सेट करवा दिया जाएगा, ठीक है। और मुझे उनका नाम नहीं याद आ रहा यार जिन्होंने मुझे बोला था, तो कल होगा रॉकेट मैगजीन का सेट नंबर ट्वेंटी। तो आपको भी ऐसा कोई डाउट हो तो क्लास में बता दिया करो। हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, यहाँ पे आपको रॉकेट मैगजीन मिल जाएगी, लगानी शुरू कर दो। और प्रीलिम्स की मैगजीन भी बहुत ही जल्दी आ रही है, जो आपके IBPS PO pre, SBI PO pre, clerk pre सबके लिए होगी, ठीक है। तो आज का सेशन कैसा लगा सभी बच्चे कमेंट सेक्शन में रिव्यूज अपने लिख के जाएंगे कि मैम आज का सेशन बहुत अच्छा लगा, बहुत मजा आया इस सेशन को करने में, और ऐसा कंटेंट मैम कहीं पे भी नहीं मिलता। ये जितने भी रिव्यूज आपके हैं आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख के जाएंगे ताकि बाकी बच्चों को भी दिखे कि सेशन कैसा है। और आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने सारे के सारे ग्रुप्स में इसको शेयर करेंगे, सारे के सारे ग्रुप्स में बताएंगे कि इस क्लास में डेली आया करो, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले कि इतने बच्चे मेरी क्लास देख रहे हैं तो मुझे और अच्छा कॉन्टेंट और अच्छे से मेहनत करनी है, ठीक है। तो मुझे भी मोटिवेशन मिलती है। आज का सेशन हम लोग यहीं पे एंड करेंगे, आज का सेशन हम लोग यहीं पे एंड करेंगे। मिलते हैं कल साढ़े बारह बजे मेंस मल्टीवर्स में, कल साढ़े बारह बजे। और कल हमारी होपफुली शाम को छह बजे भी एक प्री की क्लास होएगी, तो उसमें भी डेफिनेटली आना। कल सुबह साढ़े बारह बजे मिलते हैं। Till then stay tuned, good luck, stay happy, bye bye, keep learning, keep working hard and make your parents proud. रक्षा बंधन की सभी को हार्दिक शुभकामनाएं।